भारत में उबर के कैब में महिलाओं की सुरक्षा के लिए पैनिक बटन की सुविधा सिर्फ कागजों तक ही सीमित है। ज़्यादातर उबर कैब में या तो यह बटन मौजूद नहीं है या फिर वो काम नहीं करता। अब इससे जुड़ी और भी चौंकाने वाली बातें हम आपको बताएंगे, पर इससे पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करें और बेल आइकन को प्रेस करना। चलिए शुरू करते हैं आगे की वीडियो। आपको बता दें, पैनिक बटन का काम है अलर्ट देना। जब किसी व्यक्ति को सफ़र के दौरान खतरा महसूस हो, वो परेशानी में हो या फिर उसे पुलिस की मदद की ज़रूरत हो, तो ऐसी परिस्थितियों से निपटने के लिए पैनिक बटन का इस्तेमाल होता है। बेसिकली ये किसी पब्लिक ट्रांसपोर्ट में लगा एक अलार्म है जिसके ज़रिए किसी सक्षम विभाग को मदद के लिए बुलाया जा सकता है। तो ये है पैनिक बटन का काम। अब आपको बताते हैं उबर में पैनिक बटन कब आया। दरअसल पैनिक बटन का सिरा आठ साल पुरानी एक घटना से जुड़ा है। 5 दिसंबर 2014 की रात 25 साल की एक लड़की ने गुड़गांव से दिल्ली के लिए उबर की कैब ली थी। कैब ड्राइवर ने सुनसान इलाके में गाड़ी रोककर लड़की का रेप किया। धमकी भी दी कि अगर लड़की ने आनाकानी की तो उसके प्राइवेट पार्ट में रॉड घुसा देगा और उसका हश्र भी निर्भया जैसा करेगा। घटना के दो दिन बाद आरोपी ड्राइवर को मथुरा से गिरफ्तार कर लिया गया। ये मामला अदालत में गया और 2018 में दिल्ली की तीस हजारी कोर्ट ने दोषी को उम्र कैद की सजा सुनाई। सुनवाई के दौरान ये भी पता चला कि ड्राइवर पहले ही एक रेप केस का आरोपी था और उस मामले की भी जांच चल रही थी। इस घटना के बाद दिल्ली सरकार ने उबर की कैब सर्विस पर कई महीनों तक बैन लगा दिया था। दिल्ली सरकार के बैन के बाद भारत सरकार की मिनिस्ट्री ऑफ रोड ट्रांसपोर्ट और हाईवे ने एक नोटिफिकेशन जारी किया था। इसमें कहा गया था कि हर प्राइवेट टैक्सी, कैब, बस में पैनिक बटन और वीएलटीडी यानी vehicle location tracking device install होनी चाहिए। जनवरी 2019 के बाद से जो भी गाड़ी रजिस्टर होगी उनमें ये दोनों फीचर अनिवार्य रूप से होने चाहिए। पैनिक बटन इसलिए लाया गया था कि अगर किसी का फ़ोन काम ना कर रहा हो या वो फ़ोन के ज़रिए इमरजेंसी कांटेक्ट ना कर पाए, तब वो पैनिक बटन का इस्तेमाल कर लें। लेकिन आठ साल पहले जो सेफ्टी फीचर्स लाया गया था वो ठप पड़ा है। उबर ने कागजों में तो दिखा दिया है कि सब चंगा है, लेकिन असल में ऐसा नहीं है। आप कह सकते हैं यहाँ तो पूरे सिस्टम ही डांवाडोल है। पर देश की राजधानी में ही पैनिक बटन का ऐसा हाल है तो पूरे देश में क्या होगा, आप अंदाज़ा लगा लीजिए। अब आते हैं आंकड़ों पर। दिल्ली स्टैटिस्टिकल हैंडबुक 2021 का डेटा कहता है दिल्ली में एक लाख से अधिक प्राइवेट टैक्सीज रजिस्टर्ड हैं। 2019 के बाद रजिस्टर्ड हुई लगभग 12,000 टैक्सियों में पैनिक बटन लगा था।
औसतन पुलिस के पास रोज 50 पैनिक अलर्ट आते हैं। अब ऐसे में अगर आप किसी पब्लिक ट्रांसपोर्ट का इस्तेमाल कर रहे हैं और उस दौरान उस ट्रांसपोर्ट का पैनिक बटन इन केस काम नहीं कर रहे हैं या फिर ट्रांसपोर्ट में पैनिक बटन ही नहीं है, तो फिर आप अपनी सुरक्षा किस तरह करेंगी वो हम आपको बता देते हैं। अब आखिर में सवाल उठता है, कैब या टैक्सी में ट्रैवल करते वक्त अपनी सुरक्षा कैसे सुनिश्चित करें? सबसे पहले तो अपना फ़ोन चार्ज करके घर से निकलिए। दूसरा, जहाँ भी जा रहे हैं अगर रास्ते में आप अनजान हैं तो लोकेशन लगा कर रखिए। अपनी लाइव लोकेशन या रियल टाइम लोकेशन किसी विश्वसनीय व्यक्ति के साथ शेयर करके रखिए। अगर थोड़ा भी शक हो या फिर ड्राइवर अपने सेंसेस में नहीं है या नशे में है तो वो राइड तुरंत स्टॉप कर दीजिए। किसी भी खतरे के दौरान डायरेक्ट 100 या 112 पर कॉल करिए। इससे आसपास की पीसीआर जल्दी से आपसे कनेक्ट हो सकती है। अगर आप दिल्ली एनसीआर में कैब ले रहे हैं तो हिम्मत ऐप का सहारा ले सकती हैं। ये दिल्ली पुलिस का अपना ऐप है और इसमें रिस्पॉन्स टाइम बहुत फास्ट है। उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। ऐसी और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और वीडियो को लाइक करना मत भूलना। मेरे साथ इस वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए आपको बहुत बहुत शुक्रिया।